गुड मॉर्निंग गाईज कैसे हो आप सब आई होब अच्छे होंगे यह अमने आग जला रखी है यहां सड़ी काफी ज्यादा है दिल्ली एंसियार में बहुत काफी सड़ी है अब लोग अपने हाथ से एक रहे हैं और ठड़ तो है अब यह देखिए मेरा केमरा मैं चांद आप भी बैठाये टोपा लगाकर जैगेट में अब यह मैं अपनी किचन में आ गी हूं मुझे बनानी आज कड़ी तो कड़ी के लिए मैं यह बेशन घोलने की तयारी कर रही हूं मेरे घर में बेशन खतम हो गया था मैंना फी न्यू पैकट मगाया था उसके बाद मैंने ल अब यह मैं बना रही हूं मैं जादा पतला निकरना इसे अलका सथिक रखना है देखिए मैं कैसे गोल रही हूं जैसे आप लोग घोलते हैं उसी तरीके से गोल लीजी इसको जैसा आपको बैटर लगता हो उसी तरीके से मैं इसमें बेकिंग सोडा नहीं डालूँगी मुझे उसका फ्लेवर पसंद नहीं है आप लोग चाहें तो इसमें डाल सकते हैं फुलाने के लिए बट मन्नी डालूंगी अब यह हमारी मठा है और याने मैं इधर की साँड़ तो लशी बोलते हैं 이후 अब्फा बोलती है इसको डालेंगे ढूंट्रीड के दो मुठी के करीमे इसमやको अब इसको अच्छे dealt exactly ताकि इसमें लम्स ना रहें उसके बाद हम इसमें लाल मिर्स पाउडर डालेंगे अल्धी पाउडर नमक पाउडर इसमें साथ साथ ही डाल लेते हैं इसको मिलाकर रख देंगे उसके बाद मैं अपनी कडी छोक लूंगी इसमें मैंने कडाई मैंने गैस पर रखती है उसमें मेंने oil डाल लिया है सर्शो का तेल आप चाहे तो रिफाइन भी डाल सकते हैं जैसे आपको ठीक लगे वैसा नादे तेल जो आपको पसंद हो उसके बाद मैंने करीपत्ता मैं सौरी मैं भूल गी थी मनें करीपत्ता पहले डाल दिया तेलाट मिट्च भी उसके बाद मैंने इ उसके बाद मैंने यह लस्सी गोली हुई ती है मठा मतलब वह मैंने इसमें कड़ाई में डाल दिया है कि यह लोग चाज भी बोलते हैं गाउं में चाज बोलो लस्टी बोलो मठा बोल लो है तो एकी चीज जो आपको बोला बोलो उसमें मैं ने थोड़ा सा पानी अभी ओर डाला है अभी हमने अपनी कड़ी है वह छोग दिये देखो देखने में कला अच्छा लग रहा है अभी तो इसको दूसरे वाले चूले पर रख देंगे अब यह हम अपनी पकोडियां बनाएंगे इस तेल को घरमोने के लिए रख दिया है जूला मैंने इस बड़े से चेंज गया है ताकि यह कैमरा है कैमरे में साफ नहीं आती है मैं चोटी चोटी पकोडियां डाल रही हूं तेल मेरा घर हो चुका है इसको मैंने रेस्ट करा दिया था वेशन को दस मिनट के यह तो यह इसको पूल जाएंगे पकोडी अगर आप जल्दवाजी में बनाना चाहो तो इसमें खाने का सोडा या बेकिंग सोडा डाल सकते हैं इससे की जल्दी पूल जाती है यह पर इसको फ्रेस्ट करा देती हूं हमें बेसन को जब भी मतलब खूलती हों ब मेरे चावल भी पक चुके हैं सारा काम करना होता है जिल्दी जिल्दी अभी हमें अपना कड़ी में फाइनल तड़का लबाने जा रही हूं अब लोग भी लगाते होंगे फाइनल वाला तड़का या रेकी तड़का लगाते हैं प्लीज मुझे कमेंड करके बताईएगा अभी इसमें राई डाल दी है अभी थोड़ी सी मैंने डाली है जालने के बाद में थोड़ी सी जाल तिया जाल तिया कृणी मिर्श थोड़ी सी सुुकी लाल मिर्श ठोड़ी सी घ्ली पाऊडर डाल तियाρό प्लीज मुझे कमेंड करके बताईएगा इस तरह किकी कड़ी खानी है वो आपको दिखाऊंगी अपने लाते भी में देखो यह मेरा दूद भी गरम हो चुका है सुबह सुबह क्या टाइम होता है वो काम बहुत होता है सुबह सुबह के टाइम में फटा फट से सारे काम करने होते है यह मैं अपना आटा भी लगा लूँगी चावल मेरे बन चुके थे अम में फटा फट से अपना आटा लगा लूँगी अभी मालकास नमक डालूँगी आटे में आटा भी मेरा लग जाएगा फटा फट से क už driving believes लूँगी के में डाटा बाटा लूँगी अपना लगा लूँगी की फट सकना लुटीस world कां वाट वज झा WOW यह देखो गाइस आटा मेरा लग चुका था मैं रोटी मेरी बना रही हूं मैं अपनी रोटियां मैं दो रोटी एक साथ बना लेती हूं एक-एक करके बनाती तो मुझे काफी जन्जट लगता है दो रोटी एक साथ बना लेते हूं देखो बन रही है मेरे रोटी और कड़ी चावल मेरे घर में सबको पसंद आए कड़ी के साथ चावल ही घाएंगे रोटियां नहीं खाते हैं रोटी मुझे पसंद रोटी के साथ यह मेरे सास खाते हैं वो क्योंकि चावल नहीं खाती वो क्योंकि बमार रहती है इसलिए हम उने रोटिया ही देते हैं अब मैं रोटी मेरी बन चुकी है, खाना मेरा लग चुका है, आजाईए खाली जीए, कड़ी है, चावल है, रोटी है, अगर आपको पसंद दे तो खाली जीए, बहुत अब मैं जा रही हूं अपनी छथ पर, एक स्पेसल चीज लेने के लिए, लाने के लिए, देखिए, मैं क्या लेकर आती हूं अपनी चत पर से, ये है वो चीज अलोवेरा, देखिए मैं इससे क्या करती हूं, मैंने इसको धो भी लिया है, साथ साथ, एक ही चाहिए थी, बस मुझे अलोवेरा की जो थी वो, देखिए, मेरे घर में कितना सारा सामान है, सारा जो मेरा जीना है, सामान से बढ़ा हुआ है, छोटा गर है, अब मैं इसको देखो काटूंगी, अब देखिएगा, हम क्या करते हैं, इस एलोवेरा से, ये है बहुत इसपेसल चीज, आप लोगों के घर में भी लगी होगी, ये मैंने डाला इस पैन में नारियल करते हैं, हम मैं बनाओंगी इस हेयर ओयल, बालो में लगाने के लिए, ये हेयर ओयल ऐसा है, जब आपको बालो में लगाना हो, जब भी आपको शेंपू करना हो, शेंपू करने से एक गंटे पहला है, इस तेल को बनाईएगा, उसके ब इस तेल को उसके बाद शैम्पू कर लीजिएगा उसके बाद देखेगा आप अपने बालों को कितनी शाइंग करते हैं आपके बाल और आपके बालों की ग्रोध पी अच्छी होगी इस एलोबेरा को इस तेल में अच्छे से पकाना आए बस और कुछ नी करना धीमी दीमी सरदियों में गोले का तेल जम जाता है तो नारेल का तेल हमें अच्छी से ठंडा करना आए जयादा नहीं खंडा करने के बाद में हल्के-अल्के उंगलियों से चंपी करना ही है अपने सर में यह देख हूं हमारा ऐलोवेरा बख चुका हैं आप हम इसको चालेंगे अच्छे से दबाद आए कर जो इसकी पल्म है वो चीन से निकाल लेंगे अच्छो में तेल का ऑईल का मतलब कलर तोड़ा चेंज हो गया है ना हमने यह चाल लिया है कल्याता है वाइट कलर का और यह को गया हल्के ग्रीन कलर करूत किती हो कि अंच वищ का ला गई पालों में चंपी करती हूं इसको शैमपु करके नहाना था भुराए कि मम्मी आपने ऊयल बनायाय तो एस मेरी बालों में लगा दो मैंने अपनी बड़ी बेटी की पी। जिसके बाद चोटी वाली बेटी के की थी, फिर बेटे के की थी, बारी बारे सारे नाये थे, चम पिकर करके, इनके बाल बाद में बोच सिल्की सॉफ्ट हो गए, आप इसको अफते में दो या तीन बार लगा सकते हैं, सॉयल को, अगर आपके घर में ऐलो वेरा है, तो आप चरूल बनाई ये सॉयल को और अपने वालो में लगाईेगा, ये मैं साथ-साथ अपनी किचन में आगी थी, तोड़ा सामान था, जो मुझे डबों में भरना था। जोड़ा-थोड़े सामान थे, जो मेरे बादाम थे, मैं इसनां डाल दीे, का मिनने एपनी किचन की थोड़ी स्रेटिं क करनी थी सारे डब्बे देए सामान मेरा फैला हुआता है दरोगा तो मैंने सारा सामान घर जी आते हैं तब दो आज तो मेरा हूलिया भी ऐसा ही हो रहा है कोई बात नी घर में सब ऐसी होते हैं अपने जो मेरा सामान ता जो डब्बे खारी थे हो मैंने भड़ दिया है और अपना यह डब्बे सारे मेरे डॉटी के पिस्किट है जो हमारे मोले में इनका मैं एक महीने के कट्टे मंगा लेती हूं यह भी मैंने डब्बे में बढ़ दी हैं बताया भी था मैंने अपने लास्ट वाले ब्लॉक में दिखाया भी था कि इतने बड़े बड़े अम्रूद हैं फॉप कि बस्क्ति हु कारते बढ़े को यह को रहा हम उसे इतने दीन हमले ख़र्ड़े शया हैं शया के प्ताइशन हैं बस suff Kopf कि इतने बत्ताया थैस आर बीड़े कि मांठे तक्षिन हो il था कि जाने में हंते प्छूण हैं देखिए गाइस यह मेरी अल्मेरा विल्कुल सेट हो चुकी है जो मैं भी डबो में सामान डाल रही थी वो मेरे सारे लग चुकी है छोटी छोटी चीजे होती है वो बड़े तरीक से सेट करो होती है बने करते हैंड। वीडियो अच्छा लगया तो लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए और वैल आइकन को दवाना मत भूलेगा गैस आप लाइक भी नहीकर रहें सब्सक्राइब बहुत सर्दी पड़ रही है सर्दी से बचो रजाई कंबल में रहो ज्यादा से ज्यादा आराम करो जो मिल जाए रजाई और कंबल में खाओ जैसे की मेरी बेटी है बेटी बहुत काम करवाती है आपके साथ मै ऐसे मत बोलो किम्ड़ा के पेचे रहति तो क्या थिल्मार्ट फुर्दी ना है हाँ ऑन ImpfAam के तो क्या अब यह चिंदा आछाघ में अश्यड़ान गाएक। कि मम्मी अरे कुछ लिगा दवापका तो सब बढ़िया है अरे बोलो ना चान नवाब बहुत बहुत आई गई आदे यह वला तेरे जाने का गम और नाने का गम फिर जमाने का गम क्या करे राहा देखे नजर रात भर जाग कर पर तेरी तो खबर ना मिले बहुत आई गई आदे मगर इस बार तुम ही आना इरादे फिर से जाने के नहीं लाना तुम ही आना बाई बाई गाई इस वीडियो को यहीं पैंड करते हैं बाबा इक सब्सक्राइब कमेंट्स और चान नवाब का सलाम बाई चान नवाब के लिए भी लाइक करना बहुत मेहनत लगती है